तो यह रही list और total 34 items यह देख सकते हो आप बगी कितनी क्या-क्य क्वेंटिटी है वो भी मैं आपको बताती हूं और Hindi मैं आप यहां से पड़ सकते हो आप screen shot ले सकते हो तो में तो मैं अच्छा से यहां दिखा रही हूं आपको और बाकि जिनको हिंदी समझ में नहीं आ रही है तो स्क्रीन पे जब मैं सारी चीजों को दिखाऊंगी तो वहां पे मैं इंग्लिश में भी लिख दूँगी और एक वार मैं आपको पढ़ा देती हूं फटाफट से कि कितनी कितनी कुएंटिटी है अब ये जिक देखें बीज बंद काला 200 ग्रैम तील 200 अलसी 200 छोटी लाइची 10 ग्राम दाल चिनी 10 सालम मिर्ष्री 10 मुस्ली काली 10 मुस्ली सफेद 10 ग्रैम मतलव पिस्ता 25 ग्रैम, स्तावर 25 ग्रैम, माजू 25 असगंद 25 ग्रैम, गोंद कतीरा 25 ग्रैम, चार गोंद 25 ग्रैम, दखनी सुपारी 25 ग्रैम, कॉंच बीज 25 ग्राम, बांस लोचन 25 ग्राम, मग 25 ग्राम, सत ग्लोब 50 ग्राम, कमरकस 50 ग्राम, बडी लैची 50 ग्राम, जीर सफेद 50 गरी हाफ केजी बादाम गिरी धाइसो ग्राम और मुंग का आटा पड़ेगा इसमें आधा केजी तो इस तरह से है यह क्वेंटिटी और एक एक करके में चीजे में आपको जिखा जिखा जेती हूं अब दो आए स्टावर यह तो कडवी वली स्वांफ ना बिटी स्वांफ इसा हो लेला मगडिए लाइसों मग यह चार गोंड यह गोंड़ पतीरा गोंड़ पतीरा नीचार एक सारूड़ तक्षाण काँ प्सालम है जुटे बाड़ काँ पावंचा पीजब कौंच पीज सालम सालम नात कमर कास क्या रिए क्या यह क्या रिए केष़ माज्जू अचलान 7anor बाले माल negatively आ़ अप्राव आप्राव सत्राव अशब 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 स्धžड़ तो यह सारी चीज़े अब हम पिस्वाएंगे बाकी चीज़ें भी मैं आपको आगे दिखाती हूँ तो यहां पर ही मैंने बिस्वा रहे हूं कि इनके पास बड़ी जैसी मशीन होती है आप चाहें तो मिक्सर जार में भी इसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर सकते हो तो जो भी पीसने वाली चीज़ें थी वो सारी पीस चुकी है यह रहा मतलब पूरा ब्लेंड उसका और इसके अलावा जो बाकी रहे गई चीज़ें जैसे कि आपको मैंने लिस्ट दिखाई थी तो यही मैं वहीं पर पिस्वाब के लेके आई हूँ और आप यह काम घर पर भ यह किश्मिश है दाख और बादाम यह रहे बादाम साथ में चुहारे का इस तरह से यह अगें एक ब्लेंड ही है यह फिर अलसी बोलता है इसको तो पहले इसको थोड़ा सा रोस्ट करना पड़ेगा और उसके बाद ही फिर हम इसे पीस के डालेंगे तो यह तब मैं वहां पिस वाके नहीं लाई क्योंकि रोस्ट भी करना था और इसके अलावा यह रहे तिल और तिल के बाद यह हैं तो यह रहा सारा समान बाकी कितनी कितनी क्योंटिटी है एक केजी घी के लिए वह मैंने स्टार्टिंग में ही आपको दिखा दिया है वहां से आप चैक आउट कर रोस्ट करना है तो बीच में इस तरह से चलाते हुए इसे हम रोस्ट करेंगे तो अभी अलसी जो है हमारी अच्छी तरह से रोस्ट हो चुकी है और अब मैं इसे निकाल दूँगी एक बरतन में अभी मैं थोड़ा सा देसी घी डाल रहे हूं जितने भी ड्राइफ्रूट् पीस्ता इसके बाद यह है बादाम यह है काजू जी मैं इसकी तरह से रोस्ट कर लेंगे गैस को बिल्कुल धिमी आंच पे रखा है मैंने अलसी के अंदर ही मैंने यह मगस भी आट कर दिया और इम दोनों चीजों को अब हम पीस लेंगे मिक्सर जार में में ड्राइफ्रू तो अलसी को ग्राइण कर दिया है अच्छी तरह से और यह रहे ड्राइफ्रूट्स अब इन्हें भी हम मिक्सर जार में अच्छे से पेस लेंगे जो भी ड्राइफ्रूट्स रोस्ट करने के बाद घी बच गया था वो मैंने इसी में रहने दिया और बाकी थोड़ा आधा क करीब मतब फिर से डाल रहे हूं और इसमें अब हम जो मूंग का आटा है उसको भूनेंगे अच्छी तरह से तो यह रहा मूंग का आटा और इसे भूनने में जल्दवाजी बिल्कुल नहीं करनी है गैस जो है लो फ्लेम पे रहेगा और इस तरह से हम सूजवी को भूनते ह अभूनें पे बिल्कुल ब्राउन करते हैं अलुए के लिए बस त्वेम वैसे हम इसे भी बिल्कुल लो फ्लेम पे ल Finnish लगातार चलाते तो अभी आप देख सकते हो कि मोंग जो है हमारे बिल्कुल पक चुके हैं हलका ब्राउन कलर जैसा होना चाहिए वैसा हो चुका है और दूसरा आपको दिखाऊं तो यह देखिए बिल्कुल भी आपकी कड़्ची के साथ चीयाद हो चुका है इसके बाद मैं इसमें एड़ कर करके लेके आये थे तो इनका भी अच्छे से पकना जुरूरी है इसलिए मैं सबसे पहले यही तारी चीजे इसमें एड़ कर देंगे तो अब हम इसे मिक्स करेंगे अच्छे से और इसमें हम अब और गी डालेंगे आप चाहें तो बाकी जितना भी बच गया है आपका घी स सारा का सारा आप यहीं पर एड़ कर सकते हो मैंने थोड़ा सा बचा लिया पहले में इसको अच्छे से मिक्स कर दोंगी फिर उसके बाद जरूरत कर बड़िंग फिर से एड़ करूंगी तो इस तरह थोड़ा थोड़ा करके मैं यह घी एड़ कर देंगे और बाकी थोड़ा तो इस तरह से अच्छी तरह से मैंने इसको मिला लिया ताकि सारी चीजे आपसे अच्छे से मिल जाएं और काफी खीट भी थी बिलकुल लो फ्लेम फे मैंने गैस को रखा हुआ है और इसी बीच बड़ दोल गया हमारी चीजे है वो भी अच्छी तरह से पक चुकी है बहुत जादा नहीं पकाना है खाली वस जो भी घी था और सारी चीजे और अच्छे से मिक्स हो जाएं तो इसी चीजे भी इसी वक्त मैंने इसमें एड कर ली और फिर हम इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे यह चोहारे थे जो कि अल्रड़ी तीसे वेखे यह जो भी आपके पास चीजे बच गई है वो सारी इसी वक्त हम एड करेंगे और फिर बहुत जादा नहीं पकाएंगे करेंगे यह काम आप चाहें तो गैस पर नीचे उतार के भी कर सकते हो लेकिन मैं यहीं पर एड कर ली हूँ और साथी फिर एंड में जो तिल बच गये थे पर मैं अब सारा कुछ मैंने यहीं पर एड कर लिया अब मैं इसे मिक्स कर लिए तो इस तरह से मेरा बरतन थोड़ा सा कंजस हो जाएं और फिर इसको फिर हम गैस से उतार देंगे और बाद में आप अगर चीनी चाशनी डालना चाथे इसमें तो आप वैसे बना सकते हो और अगर गूड या शकर का इस्तेमाल कर ले हो तो वैसे कर सकते हो मैं यहां पर शकर का इस्तेमाल करेंगी तो उसकी चाशनी ब तो इसको उसी टाइम पे आप इसके लड़ू भी बांग सकते हो यह देखिए बहुत ही ईजिली आपके लड़ू बंद जाएंगे और फिर आप अपने अकोर्डिंग मतलब जिसने बड़े छोटे सा इसके लड़ू बनाना चाहिए उस तरह से लड़ू बना सकते हो मीठे की बात बताओं तो आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग शक्कर यहाँ पे आड़ कर सकते हो मैंने यहाँ पे सिर्फ 1.5 kg ही शक्कर का इस्तेमाल किया है अगर आप बहुत जादा मीठा पसंद नहीं करते हो तो आप थोड़ा थोड़ा करके जितना आपको टेस्ट चाह है तो आप इसे जितना मर्जी दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं अब हम बान देंगे लड़ू शक्कर मैंने इसलिए अड़की कि चीनी से मोटापा बढ़ जाता है और शक्कर जो हमारी लिए हेल्दी होती है आपका आयरिन भी बढ़ता है इसलिए तो पदीदेव स अच्छे तरह से बंदरी रहे हैं लड़ू बई पूरी सद्यों का कोटा हमने वसाज ही तैयार कर दिया और जितने बहुत टेस्ट होते हैं बहुत ताकतवर होते हैं और जो अगर सुबह एक लड़ू खा ले गाना तो पूरा दिन उसको एनर्जी मिलती रहें गर बूग ब खा लेते हैं और जिसको दर दो जोड़ों की दर दो उसकी तो एक दम चले आती हाथे के अंतर अगर डेली गाया है तो एक लड़ू यह बन गया लड़ू अगर अच्छे से ना बंद रहे हो तो आप और घी का भी इस्तेमाल कर सकते हूं और बकी वस आसके व्लोग की इंप